नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है PIYush RAI और आप देख रहे हैं THE QuestionHourBharat. आप लोग को पता है कि देश में स्पेसिफिकली कुछ स्टेट्स में सबसे ज़्यादा लव जिहाद के मुद्दे बहुत ज़्यादा बढ़ गए और बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं उत्तर प्रदेश में, और जहाँ नज़र नहीं आ रहा इसका मतलब ये नहीं कि वो हो नहीं रहे हैं। जैसे बहुत सारे रेप, हमारा डाटा कहता है कि लगभग रोज़ इतनी क्वान्टिटी में रेप होते हैं, लेकिन जब आजकल रिपोर्ट होने लग गया द लॉजिकल इंडियन वाले चुन चुन के किसी और स्टेट का नहीं रिपोर्ट करेंगे। जैसे राजस्थान में उनकी सरकार कांग्रेस की है तो वहाँ की रिपोर्ट लॉजिकल इंडियन ने ना के बराबर किया होगा। एक नाम ले रहा हूँ बस simple, logical, Quint, Print, Wire, एक ही दल ने, तो इन लोगों ने ना के बराबर रिपोर्टिंग की होगी, ठीक है, अगर क्वांटिटी की बात करें तो। लेकिन जिस तरीके से चेरी पिक करके यूपी का रिपोर्ट किया है, माना अगर हुआ है तो रिपोर्ट करने में कोई खराबी नहीं है, लेकिन अगर आप एक जगह का रिपोर्ट करते तो इतना सेलेक्टिविज्म क्यों, आप हर जगह करिए। खैर वो मुद्दा नहीं, मुद्दा यह है कि द क्विंट की रिपोर्ट अभी अभी जस्ट मैंने देखी, NCW chief under fire over love jihad meeting sexist tweets. आपको ट्वीट दिखाता हूं जिसमें लव जिहाद और सेक्सिस्ट क्या है आप खुद समझिए, आपको बगल में देखेगा, मैं पढ़ता भी हूँ। आवर एनसीडब्ल्यू ने ट्वीट किया है, our chairperson Sharma Rekha met with Shri Bhagat Singh Koshyari, his excellency governor of Maharashtra, and discussed issue related to women safety. आप इसमें सेक्सिस्ट ढूंढना, ठीक है, जो कमीशन वुमेन का है और वुमेन की सेफ्टी की बात कर रहा है उसमें सेक्सिस्ट क्या है। खैर, women safety in the state including defunct one stop centre molestation and rape of women patients at Covid centres. ठीक, कोविड सेंटरों में भी वुमेन्स के रेप होते हैं, आप सोच सकते हैं। और rise in love jihad cases, अब सबसे ज्यादा, एक तो यहां सेक्सिस्ट कुछ नहीं था, एक परसेंट भी नहीं था, लेकिन क्विंट और लेफ्टिस्ट कम्युनिस्ट इन लोगों को सबसे ज़्यादा क्या आवाज़ चुभी कि national commission for women ने कैसे लव जिहाद का मुद्दा उठा दिया और इसको सेक्सिस्ट बना दिया इन लोगों ने। ठीक, अब मुझे देखने वाला को ये बताए और मुझसे एग्री करते हो तो वीडियो लाइक करके कमेंट में जरूर बताना कि आप एग्री करते हैं या नहीं और कहाँ डिफर करते हैं। क्या लव जिहाद महिला के खिलाफ नहीं होता? दुनिया के कौन से लव जिहाद के केस में महिला स्टेप करती है और मर्द को फंसाती है, है ना, कि आओ मैं मुस्लिम तो हूँ, हिंदू बनूंगी, तुम्हें फंसाऊंगी, फिर कन्वर्ट करूंगी, नहीं मानोगे तो गला काट दूंगी, ठीक है, ये लव जिहाद हो गया और मर्द फंस गया, है ना। और हम महिला का नाम ले लेके यहाँ पे हम सेक्सिस्ट रिमार्क कर रहे हैं। नहीं, यहाँ पे लव जिहाद के केस में महिलाओं के साथ जो दुर्व्यवहार होता है, जो रेप होता है, जो मर्डर होता है, जो किलिंग होती है, जो कन्वर्जन होता है, वो Women Safety का मुद्दा है कि नहीं?
और अगर उसमें ऐड कर दिया तो क्या गलत कर दिया, क्या आग लग गई तुमको? क्योंकि तुम ठहरे अपीजमेंट से पैदा होने वाले कीड़े, तुम खुद वो हो और तुम अपीज भी करते हो। ठीक, समझ में आ रहा है? मैं ये क्विंट, प्रिंट, वायर, लॉजिकल इंडियन सबको कह रहा हूँ। सबसे ऐसे लोग हैं जो देश में ऐसे, ये ऐसे तत्व हैं समाज के जो देश में कभी भी आपको डिफरेंस पैदा करना है तो सबसे पहले आगे बढ़ के आएंगे। इनकी पूरी रिपोर्ट सिर्फ एक पन्ने की है, गिन के एक पन्ने की, एक आपको स्क्रॉल भी नहीं करना है, आपको रिपोर्ट खोलनी है, ऊपर से हेडिंग आएगी, नीचे रिपोर्ट खत्म, बीच में एक ट्वीट का इतना बड़ा गैप, बस पूरी रिपोर्ट इतनी है। उसमें भी उसमें भी एक पैराग्राफ में इस ट्वीट को लिख के कोट किया गया है, फिर ट्वीट की फोटो लगाई गई है, अपनी तरफ से कुछ एक्स्ट्रा ऐसा नहीं लिखा, क्योंकि इनको हेडिंग ऐसी देनी थी जो आपको दिख रहा है कि एकदम under fire over love jihad में ऐसा लग रहा है कि बहुत प्रोटेस्ट हो गया इनके खिलाफ, बहुत प्रोटेस्ट हो गया, बहुत बवाल हो गया। एनसीडब्ल्यू का जो ट्वीट है वो खुद कल साढ़े तीन बजे दोपहर का है और आज तक अभी तक हमने कोई ऐसा प्रोटेस्ट देखा नहीं कि एनसीडब्ल्यू के खिलाफ कोई बहुत बड़ा प्रोटेस्ट चला सोशल मीडिया पे। लेकिन क्योंकि इनको नैरेटिव क्रिएट करना था कि हम बता देंगे कि प्रोटेस्ट चल रहा है, हमारे पढ़ने वाले लोग जान जाएंगे तो वो और करने लग जाएंगे, और नहीं तो एक नैरेटिव सेट हो जाएगा कि इनका विरोध हो रहा है। सबसे बड़ा फ्रॉड देखिए इसका, क्विंट ने खुद ये रिपोर्ट आज छापी है, 21 तारीख डेट लिखी, आप देख सकते हैं 12 पीएम। अगर क्विंट ने आज छापी है और मैं रिपोर्ट देखने के एक घंटे के अंदर अंदर ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कितना प्रोटेस्ट हो गया भाई। ये सब एक नैरेटिव सेट करने का तरीका है। खैर, मैं अपनी तरफ से एनसीडब्ल्यू को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहूँगा। एटलीस्ट आपने ये मेंशन करना शुरू किया कि लव जिहाद से भी औरतों की ज़िंदगियाँ बर्बाद होती हैं, लड़कियाँ कन्वर्ट होती हैं, कत्ल होता है, टॉर्चर होता है और फ्रॉड होता है। आपने अगर नोटिस करना शुरू कर दिया कि लव जिहाद भी एक ऐसा तरीका है जिससे Women Safety को मतलब हार्म हो सकता है, महिला की सुरक्षा की चिंता है आपको इस केस में भी, तो बहुत अच्छी बात है। अब देखना ही है कि आप इस पर कार्रवाई क्या करते हैं। तो ये था इसमें मेरा पूरा पूरा एनालिसिस, आप तक ये खबर पहुंचाना कि ऐसे लोगों से, ऐसे नैरेटिव से बच के रहें, ठीक है। खैर, वीडियो में इतना ही, बने रहिएगा। हो सकता है आज भी दो तीन वीडियोज़ एक साथ आ जाएं, तो सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया। वीडियो को शेयर करिए कि इन लोगों के नैरेटिव्स फ्लॉप हो जाएं, फेल हो जाएं। लाइक करिए अगर आपको अच्छा लगा हो तो। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।